आज हम बात करेंगे ब्रेइन हैम्रेज के बारे में जो के ज़्यादा तर लोग जानते हैं के फालिज के अटैक फालिज के अटैक अमूमन ब्लड प्रेशर के मरीजों में और शूगर के मरीजों में ज़्यादा होता है जो मेरा पैगाम आज लोगों के लिए है वो यह कि जो भी ब्लड प्रेशर के मरीज है या जो शुगर के मरीज है उनको जब भी कभी लगवे का मसला हो चहरे पे किसी एक साइट पर कमजोरी हो या जिसम के किसी एक साइट पे एदाएं या बाएं साइट पे हाथ और पाओं में कमजोरी हो तो फॉरन जो भी घर के करीब हस्पिताल है उधर चले जाएं और अपना इलाज अपना CT स्कैन दिमाग का जरूर करो है फालिज का टैक दो तरह का होता है एक जिसमें खून बैजाता है और एक जिसमें खून की सप्लाई बंद हो जाती है दोनों सूरते हाल में ये एक एमर्जनसी है जिसकी जितनी जल्द ट्रीटमन शुरू होगी उतना ही अच्छा आउटकम आता है उतनी ही अच्छे नताइज निकलते हैं तो मेरा पैगाम लोगों को यह होगा कि ऐसे लोग जिनके घर में कोई भी जो के बलड प्रेशर या शूगर की दवाई ले रहे हैं अगर उनको खुदाना खास्ता दाएं या बाईं साइट पे कमजोरी हो हाथ पाउं में या लकवे की शिकायत हो तो फौरण अपने घर के करीब जो भी हस्पिताल है जहां पे सीटी स्कैन की सहूलत मौजूद है उदर ले जाएं और जल्द जल्द अपनी ट्रीटमेंट शुरू करें सहत आपकी जिमेदारी हमारी डॉक्टर अकपर न्याजी टीचिंग हास्पिटल